हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि ठीक होंगे। तो आइए देखते हैं इस tep में क्या प्रॉब्लम है और इसको ठीक करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, आप लोग के हम दिखाना चाहेंगे कि इस बाजा में क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों हम इसे करंट देख के चेक कर रहे हैं, इस पे आवाज़ आ रहा है कि नहीं, और इस पे देखेंगे और लाइट इस पे आ रहा है दोस्तों। और इसको चेक करेंगे स्पीकर लगा के इस पे आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो दोस्तों देख पा रहे होंगे हम इसको चेक कर लिए हैं, तो आवाज़ इस पे नहीं आ रहा है। तो इसको हम ओपन कर दिए हैं और ओपन करने के बाद हम इसको देखेंगे कहाँ से प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसको सबसे पहले जो वॉल्यूम है उसे हम टाइट कर देते हैं, क्योंकि ढीला हो चुका है, तो उसे हम टाइट कर दिए हैं। और, और भी देखेंगे इस पे कि आवाज़ क्यों नहीं जा रहा है और कहीं से फॉल्ट तो नहीं है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। और जो देख रहे होंगे और आप लोग के दिखाना चाहेंगे हम, इस पे जो स्पीकर है कार्बन आ गया है और इसका जो प्लेट है उसे हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों देख पा रहे होंगे हम जो प्लेट है उसे हम स्क्रू को निकालेंगे और जो किट है उसे हम बाहर करेंगे, स्क्रू से, से बाहर निकालेंगे। तो दोस्तों ये निकल चुका है और इसको हम फिर देखेंगे जो आईसी का कहाँ से प्रॉब्लम है, आवाज़ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों जो स्क्रू था वो खुल गया था, उसे हम टाइट कर दे रहे हैं। और इस पे हम देखेंगे जो रंगा, जो आईसी का, जो आईसी में हम रंगा लगा रहे हैं, क्योंकि वो आईसी स्पार्किंग हो चुका है तो उसे हम रंगा चढ़ा देते हैं। और रंगा लगाने के बाद हम उसे अच्छी तरह से उस पर क्लीन करके उसे हम फिर चेक करेंगे रंगा लगा के कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो दोस्तों ये जो स्पीकर का तार है उसे भी हम निकालेंगे बाहर। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और देख पा रहे होंगे, आप लोग के दिखाना चाहेंगे और आप लोग ध्यान से देखिए। हालांकि आप लोग भी ऐसा कनेक्शन निकाल सकते हैं। तो हम दोस्तों एक कनेक्शन हम स्पीकर से बाहर निकालेंगे, क्योंकि इस पे जो कार्बन आ गया था तो आवाज़ नहीं आ रहा था, तो हम इसका बाहर स्पीकर का तार निकाल देंगे। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे, दिखाना चाहेंगे। तो दोस्तों ये फाइनली हो चुका है कंप्लीट। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जय हिंद।